Hello students, BA part first के स्टूडेंट्स को मनोविज्ञान विषय में मैं dr manorama tyagi आज चैप्टर पढ़ाऊंगी पूर्वाग्रह prejudice, जो इससे पहले वीडियो में मैं आपको ये शुरू करवा चुकी हूँ। और पूर्वाग्रह किसे कहते हैं, पूर्वाग्रह की प्रकृति किस प्रकार की होती है, पूर्वाग्रह की विशेषताएं क्या होती हैं, ये मैं आपको बता चुकी हूँ। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी पूर्वाग्रहों का विकास किस प्रकार से होता है। पूर्वाग्रह से जैसे कि आप जानते हैं कि पूर्वाग्रह का मतलब है पहले से ही किसी व्यक्ति, किसी वस्तु, किसी स्थिति के प्रति कोई भी नकारात्मक मनोवृत्ति, और इस तरह की जो मनोवृत्ति होती है इससे कुछ जाति वर्ग विशेष के बारे में हम जो है वो नेगेटिव सोचने लगते हैं। और ये जो पूर्वाग्रह हैं ये आ, समाज में रहकर व्यक्ति सीखता है। बचपन से ये पूर्वाग्रह बच्चे के अंदर नहीं होते, धीरे धीरे वो अपने परिवार में, अपने आ, अपने आसपास के वातावरण से इन पूर्वाग्रहों को सीखता है। तो पूर्वाग्रह कई प्रकार के होते हैं। सभी व्यक्ति में सभी प्रकार के पूर्वाग्रह हों ये आवश्यक नहीं है। कुछ जातीय पूर्वाग्रह होते हैं, कुछ धार्मिक पूर्वाग्रह होते हैं, कुछ आर्थिक आधार पर बने हुए पूर्वाग्रह होते हैं। और लेकिन पूर्वाग्रहों का विकास किस प्रकार से होता है या कौन-कौन से कारक हैं जो पूर्वाग्रहों के विकास में सहायक होते हैं, इस पर हम यहाँ पर प्रकाश डालेंगे। तो सबसे पहला जो आ, कारण है पूर्वाग्रहों का वो है आत्म प्रेम। आत्म प्रेम से मतलब है कि हर व्यक्ति अपने आप से प्रेम करता है या अपने आप को पसंद करता है। तो आत्म प्रेम की वजह से ही कई बार वह दूसरे लोगों के प्रति उसके नकारात्मक भाव बन जाते हैं। और विद्वानों का कहना है कि व्यक्ति अपने आप को प्रेम करता है। यह देखा गया है कि उसके इस आत्म प्रेम में जो लोग मदद करते हैं उनके वह नज़दीक आ जाता है और जो मदद नहीं करते हैं उनसे वह दूर हट जाता है। तो इससे इस आत्म प्रेम में जो बाधक होता है उससे वो दूर हट जाता है। तो आत्म प्रेम के कारण एक दीवार सी बन जाती है और व्यक्ति के अंदर कुछ लोगों के प्रति पसंद और कुछ लोगों के प्रति नापसंद विकसित हो जाती है, जो पूर्वाग्रहों का आधार बनता है। दूसरा जो कारण है पूर्वाग्रहों का वो है सीखना या अनुकरण। कि अक्सर ये देखा गया है कि पूर्वाग्रहों का जो विकास है वो व्यक्ति दूसरों से सीखता है। बच्चा जो है जब छोटा होता है तो अनुकरण के द्वारा वो अपने परिवार के लोगों से बहुत सारे व्यवहार सीखता है। परिवार के लोगों से ही बच्चा पूजा पाठ करना, मंदिर जाना आदि सीखता है। जब वह अपने समाज, धर्म, जाति के रीति रिवाज सीख लेता है तो उसे दूसरे जाति, धर्म और समाज के लोगों की बातें पसंद नहीं आती हैं या उसे अजीब लगती हैं। इस अवस्था में उनके दिमाग में पूर्वाग्रहित निर्णयों का निर्माण हो जाना स्वाभाविक होता है। कई विद्वानों का ये कहना है कि अनेक अध्ययन ये बताते हैं कि अमेरिका के गोरे वर्ण के जो बालक हैं माता पिता से दंड पाकर ही सीखते हैं, उन्हें हबसी बालकों के साथ नहीं खेलना है। मतलब गोरे जाति के जो लोग लोगों के जो बच्चे हैं, वो बचपन से ही माता पिता उनको ये सिखाते हैं कि उन्हें जो काली जाति के या हबसी जो ब्लैक पीपल हैं, उनके साथ खेलना नहीं है। तो शुरू से ही उनके प्रति उनके मन में भी एक नकारात्मक भाव बन जाता है। इसी प्रकार से जातीय भेद का अनुभव विकसित होता है और उन्होंने ये भी देखा कि उच्च कक्षाओं में अपनी जाति के लोगों से प्रेम और दूसरे जाति के लोगों से घृणा लोगों में होती है। तो उसके बाद जो तीसरा है कारण पूर्वाग्रहों के विकास का, वो है पूर्वाग्रहित निर्णयों को बच्चों तक भेजना। मतलब बच्चों तक भेजने से मतलब है कि बच्चों की सबसे जो पहली पाठशाला वो परिवार होती है और बच्चा इस पाठशाला में सामाजिकता के साथ साथ अनेक प्रकार के व्यवहार, व्यवहारों को सीखता है। और ये देखा गया है कि उच्च जाति के रूढ़िवादी परिवारों में जो उत्पन्न बच्चा है, वो निम्न जाति के लोगों को कमज़ोर या अपने से छोटा समझता है और छुआछात भी वो सीख जाता है करना। बच्चों को विभिन्न प्रकार के पूर्वाग्रह जो है वो सीखने का मौका उसके अध्यापकों से भी मिलता है, उसके साथ ही समूहों से मिलता है। छात्रों को अनेक पूर्वाग्रह अध्यापकों के व्यवहार से भी प्रभावित होते हैं। अक्सर ये देखा गया कि पाठ्य वस्तु समान होने पर भी यदि पढ़ाने वाले अध्यापक का दृष्टिकोण भिन्न है तो इसका प्रभाव पूर्वाग्रह पर पड़ेगा। उदाहरण के लिए इतिहास पढ़ाने वाला अध्यापक यदि मुस्लिम शासकों के अत्याचारों का वर्णन अधिक प्रभावशाली तरीके से करता है तो इसका प्रभाव विद्यार्थियों में इस रूप में पड़ सकता है कि विद्यार्थियों में मुसलमानों के प्रति घृणा के भाव उत्पन्न हो जाए।
तीसरा जो है वो है विशिष्टता की भावना। ये देखा गया है कि कुछ जाति विशेष के लोगों में अपने को उच्च समझने की भावना होती है, वे दूसरे जाति के लोगों को निम्न समझते हैं और ये विशिष्टता की जो भावना है ये ही अनेक प्रकार के पूर्वाग्रहों को जन्म देती है। उसके बाद अगला है विफलता और निराशा की भावना, कि अक्सर ये देखा गया है कि जो लोग असफल होते हैं या जिनमें निराशा की भावना होती है उनमें पूर्वाग्रह जल्दी विकसित होते हैं, क्योंकि व्यक्ति की अनेक आवश्यकताएँ होती हैं और इन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वो अपनी योग्यता के अनुसार प्रयास करता है। जब उसकी कुछ आवश्यकताओं की संतुष्टि में बाधा पहुँचती है तो उस बाधा पर सफलता प्राप्त वो नहीं कर पाता है और उसे निराशा अनुभव होती है। ऐसी अवस्था में जिन व्यक्तियों के कारण आवश्यकता की संतुष्टि नहीं होती उनके प्रति उसमें विरोधी भाव उत्पन्न हो जाता है। तो इस प्रकार से अक्सर ये जो रिजर्वेशन के संबंध में ये देखा जा सकता है कि जब बहुत अधिक मेहनत करने के बाद भी बच्चे किसी कंपटीशन में नहीं आ पाते हैं और रिजर्वेशन के कारण और बच्चे जिनके अंक कम है वो आगे निकल जाते हैं, तो उन बच्चों के प्रति उनके मन में एक पूर्वाग्रह का विकास होता है और निराशा की उत्पत्ति होती है जो उनके पूर्वाग्रहों को बल देती है। अगला है आघातजन्य अनुभव, ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस की अगर कोई दुखद अनुभव हो तो उससे भी पूर्वाग्रहों का विकास होता है। उदाहरण के लिए जिन व्यक्तियों को सन उन्नीस सौ सैंतालीस के सांप्रदायिक दंगों का अनुभव है, उनमें इस आघातपूर्ण अनुभवों के कारण विभिन्न प्रकार के पूर्वाग्रह उत्पन्न हो गए। पाकिस्तान से विस्थापित सिंधी पंजाबी लोग आज भी जब अपनी बीती बात सुनाते हैं तो सुनने वालों को भी रोना आ जाता है, जब विशेष रूप से वो ये सुनाते हैं कि किस प्रकार से उनकी बहू बेटियों की जो इज्जत थी वो भी मतलब सुरक्षित नहीं थी और वो बेघर बार हो गए। अनेक प्रयोगात्मक अध्ययन से ये सिद्ध हो चुका है कि केवल अनुभवों के आधार पर ही पूर्वाग्रह निर्मित नहीं होते, बल्कि वातावरण संबंधी अनेक कारण भी इनके विकास में महत्वपूर्ण है। तो अनेक प्रकार के ऐसे आघातपूर्ण अनुभव होते हैं, जैसे जातीय संघर्ष हो गए, सांप्रदायिक दंगे हो गए, उसमें जो लोगों को नुकसान होता है और जो लोगों को हानि उठानी पड़ती है, तो जिस वजह से वो सांप्रदायिक दंगे हुए थे उन लोगों के प्रति उनके मन में एक घृणा का भाव विकसित हो जाता है।
अगला जो कारण है वो है व्यक्तित्व की विशेषताएँ। कि ये देखा गया है कि जो संकीर्ण प्रकृति वाले जो व्यक्ति होते हैं उनमें पूर्वाग्रहों का विकास जल्दी होता है। कठोर कठोर, मृदु, उदार, संकीर्ण, मैत्रीपूर्ण जैसे व्यवहार बच्चों के साथ बचपन में होता है, जैसा व्यवहार बचपन में होता है उसी के अनुसार उनका व्यक्तित्व विकास होता है और जैसा व्यक्तित्व होता है उसी प्रकार से उनके पूर्वाग्रह निर्मित होते हैं। जिन लोगों में कुछ मानसिक रोग होते हैं उनमें अधिक दृढ़ धारणाओं का निर्माण होता है। उदाहरण के लिए पैरानोइया एक मानसिक रोग है। इस रोग से पीड़ित व्यक्ति को इस बात की शंका रहती है कि लोग उसके खिलाफ षड्यंत्र रच रहे हैं। इस तरह वह अपने खास लोगों को भी दुश्मन समझ बैठता है। इस प्रकार के मानसिक लक्षण जिन व्यक्तियों में पाए जाते हैं उनमें पूर्वाग्रहों को निर्मित होने की संभावना अधिक रहती है। तो व्यक्तित्व विशेषताएँ भी इसमें, जैसे कम बुद्धि का स्तर होने पर भी पूर्वाग्रह जल्दी विकसित होते हैं, क्योंकि ऐसे लोग सुनी सुनाई बातों पर जल्दी विश्वास कर लेते हैं और वो अपने विवेक से काम नहीं ले पाते हैं, सही और गलत की पहचान उनको नहीं होती है। तो बुद्धि है, रुचि, व्यक्तित्व, ये सारे कुछ ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से पूर्वाग्रह विकसित होते हैं। अगला है सामाजिक दूरी, कि जब कुछ वर्ग, सामाजिक वर्ग एक दूसरे से दूर होते हैं, चाहे वो आर्थिक आधार पर दूरी हो, चाहे वो धार्मिक आधार पर दूरी हो, तो सामाजिक दूरी जब ज़्यादा होती है तब पूर्वाग्रहों का विकास जल्दी होता है। ये देखा गया है कि अध्ययनों में ये देखा गया कि जब हरिजनों को सामान्य जातियों के लोगों के बीच में रहने का मौका दिया गया तो उनमें जो आपसी जो कटु भाव थे या जो उनके पूर्वाग्रह थे उनमें कमी देखी गई। तो इस तरह से सामाजिक दूरी जो है वो हमारे पूर्वाग्रहों को बढ़ा देती है। समाज के व्यक्तियों में आयु स्तर, प्रतिष्ठा की दृष्टि से भी सामाजिक दूरी होती है। जैसे गरीब लोग अमीर से एक दूरी बना के रखते हैं, अमीर लोग गरीब से बना के रखते हैं, और इस तरह से जो बहुत सारे धर्म हैं, संप्रदाय हैं, उनमें आपस में दूरी होने के कारण भी, क्योंकि संवाद कम होता है, बातचीत कम होती है, विचारों का आदान प्रदान कम होता है, इसलिए उनमें इस तरह के जो पूर्वाग्रह हैं वो विकसित हो जाते हैं। अगला है सामाजिक निषेध और रोकथाम, कि समाज में व्यक्ति कुछ सामाजिक अवरोधों के कारण भी स्वतंत्र रूप से व्यवहार नहीं कर सकता है और अपने समाज में विभिन्न प्रकार के भोजन और लिंग को लेकर, जैसे स्त्री पुरुषों को लेकर अनेक प्रकार की जो है वो रूढ़ियाँ प्रचलित हैं। जैसे उच्च जाति के लोग निम्न जाति के लोगों के साथ खान पान नहीं चाहते, पराई स्त्रियों बहू बेटियों से खुलकर बातचीत करना, उनके साथ घूमना निषिद्ध है। तो ये जो निषेध्य होते हैं जो व्यवहार, उनसे भी पूर्वाग्रहों को जन्म मिलता है। फिर है सांस्कृतिक अंदर अंतर कि प्रत्येक संस्कृति के लोग अपने को अन्य संस्कृति के लोगों से उच्च समझते हैं और अपनी संस्कृति को आ, मतलब निम्न समझते हैं और अपनी संस्कृति को उच्च समझते हैं। दूसरे व्यक्तियों की संस्कृति में कमियाँ निकालते हैं। कई संस्कृतियों में तो ये भी सिखाया जाता है कि तुम्हारी संस्कृति दुनिया की अन्य संस्कृतियों से अच्छी है। और इस तरह की जब शिक्षा दी जाती है या इस तरह का माहौल मिलता है तो लोगों में अनेक प्रकार के पूर्वाग्रह निर्मित होते हैं। फिर है आर्थिक अंदर अंतर कि आर्थिक आधार पर लोग अनेक वर्गों में बटे हुए हैं, ऊंच उच्च उच्च वर्ग, निम्न वर्ग, गरीब, अमीर। तो मार्क्सवादी लेखकों के का ये कहना है कि पूर्वाग्रहों के निर्माण का कारण वर्गीय शोषण है। यह देखा गया है कि धनी वर्ग के माता पिता अपने बच्चों को निर्धन परिवार के बच्चों के साथ खेलने नहीं देते हैं, यहाँ तक कि उनसे बात भी नहीं करने देते हैं और वो कहते हैं कि ये गंदे लोग हैं, इनकी बुरी आदतें हैं, इसका प्रभाव तुम पर भी पड़ेगा। और जबकि गरीब व्यक्ति चाहे कितना ही सभ्य हो, कितना ही शिक्षित हो, क्यों ना बुद्धिमान भी हो, परंतु निर्धन परिवार का बालक होने के नाते असभ्य, अशिक्षित और मूर्ख लोगों के दृष्टि में होता है। जैसे कैंपबेल ने अपने एक अध्ययन में देखा कि जो व्यक्ति अपनी आर्थिक परिस्थितियों से संतुष्ट नहीं होते हैं, उनमें अधिक पूर्वाग्रह पाए जाते हैं। तो इस तरह से पूर्वाग्रहों को आर्थिक जो स्तर है वो भी प्रभावित करता है। उसके बाद है धर्म, कि धर्म के आधार पर पूर्वाग्रह निर्मित होते हैं। आज भी उच्च जाति के लोग, हिंदू लोग मुसलमानों और ईसाइयों को मलेच्छ समझते हैं और अपने आप को अधिक ऊँचा समझते हैं। धर्म के आधार पर अनेक प्रयोगात्मक अध्ययनों में देखा गया कि जो व्यक्ति गिरजाघर जितना ही अधिक जाते हैं, उनका पूर्व धारणाओं में उतना ही अधिक विश्वास होता है। तो धार्मिक लोग से जो कट्टर लोग होते हैं उनमें पूर्वाग्रह ज़्यादा देखने में आते हैं। फिर है प्रचार, कि प्रचार के द्वारा भी पूर्वाग्रहों का विकास होता है। अक्सर न्यूज़पेपर, चलचित्र, रेडियो, टीवी, इनके माध्यम से अनेक प्रकार के ऐसे प्रचार होते हैं जिनसे कि पूर्वाग्रहों को बल मिलता है। अपने इस तथ्य की अमेरिका की अनेक पत्र पत्रिकाओं में प्रचार के अध्ययन के आधार पर उन्होंने पुष्टि की है कि आजकल हम जो चलचित्र देखते हैं, कहानियाँ, पत्र पत्रिकाएँ, अखबार, मैगजीन पढ़ते हैं, इन सब की विषय सामग्री का प्रभाव भी हमारे पूर्वाग्रहों के निर्माण पर पड़ते हैं। तो और इसके ये सभी कारण कारण जो है ये मुख्य है पूर्वाग्रहों के विकास के लिए। इसके अलावा भी बहुत से भौगोलिक, राजनैतिक, ऐतिहासिक कारण भी होते हैं जो पूर्वाग्रहों के निर्माण में और विकास में सहायक होते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज मैंने आपको बताया पूर्वाग्रहों का निर्माण या विकास किस प्रकार से होता है और पूर्वाग्रहों के निर्माण में कौन-कौन से कारक उत्तरदायी होते हैं। मैं समझती हूँ ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं students. Thank you so much students.